हेलो एवरीवन, कैसे हो आप लोग। आज का जो वीडियो है वो है भाई Moto Edge 40 Neo के बारे में। ये फ़ोन इतना डिमांड में क्यों है वो टेस्ट करने के बाद हम लोगों को पता चला, तो आज आपसे सब कुछ शेयर करने वाले हैं। वैसे तो हम बता दें कि ये फ़ोन का भाई बहुत ज़्यादा डिमांड था और बहुत मुश्किल से हम लोगों को ये फ़ोन मिल पाया, thanks to Tricon digital जिन्होंने ये फ़ोन अरेंज करवाया है। और ये देखो आप, ये लगा हुआ होने के बाद भी इसका कवर देखो, मतलब सबसे प्रीमियम हमको ये चीज़ लगा इस। तो आज इसका वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखने ये वाले हैं कि भाई इसका कैमरा जो है आज कितना करता उड़ाता है। कैमरा में जाने से पहले आपको ये बता दें कि कैमरा के साथ साथ एक अच्छा डिस्प्ले होना बहुत ज़रूरी है। और ये फ़ोन जो है हमको काफ़ी ज़्यादा इंप्रेस किया है डिस्प्ले के मामले में। आउटडोर विजिबिलिटी में क्या मस्त ये दिखता है, एकदम शार्प डिटेल, बहुत ब्राइट दिखता है और कलर्स को बहुत ज़्यादा बूस्ट करके दिखाता है कैमरा में। तो वहाँ पे थोड़ा सा किसी किसी को धोखा हो सकता है, ऐसा भी लग सकता है कि बहुत ज़्यादा कलर बूस्टेड है, लेकिन ठीक है, नॉर्मल सिचुएशन में फोटोज़ वैसा आता नहीं है। नेटफ्लिक्स में जो है एच डी आर नहीं मिलेगा आपको, लेकिन हाँ यूट्यूब में फोर के एच डी आर तक का प्लेबैक मिल जाता है। वन फोर्टी फोर हर्ट्ज़ का स्क्रीन रिफ्रेश रेट है और ये भाई बहुत ही मतलब बेस्ट क्वालिटी का डिस्प्ले आप इस प्राइस सेगमेंट में आपको मिल जाएगा। चौदह फाइव जी बैंड को सपोर्ट करता है, I P sixty eight का रेटिंग भी है और साथ में इसका जो ऑडियो क्वालिटी है डुअल स्पीकर के साथ आता है। और पाँच हज़ार एम एच का बैटरी है, सिक्सटी एट वाट का फास्ट चार्जर जो है बॉक्स में आ जाता है। तो एंड में आपको ये भी बताएंगे कितना इसका बैटरी चला है। तो अगर आप Moto Edge 40 Neo का वीडियो देख रहे हैं तो हम लोग इन तीनों फोन्स को भी कंपेयर करने वाले हैं। तो अभी से आपको क्या करना है, सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑन करके रेडी रहना है, क्योंकि भाई ये वीडियो जो है बहुत धमाकेदार होने वाला है। अगर प्राइमरी कैमरा का बात करेंगे तो ये 50 मेगापिक्सल का एफ वन पॉइंट एट अपर्चर वाला one by one point five eight का ये सेंसर है और काफ़ी अच्छा ये सेंसर है। I don't know ये कौन सा सेंसर है, बट स्टिल काफ़ी हम लोगों ने देखा है पहले कि ये अच्छा परफॉर्म किया है। इसके पहले अगर 84 वगैरह में यही सेंसर I think आता था। तो अगर प्राइमरी कैमरा के फोटोज़ का बात करेंगे तो इसमें दो मोड्स आता है, एक नेचुरल कलर मोड और एक ए आई काइंड ऑफ बोल सकते हो, लेकिन हम लोगों ने बाय डिफॉल्ट सेटिंग नेचुरल पे ही रखा था और नेचुरल पे ही ये ओपन हुआ था कैमरा में, तो हम उसी में फोटोज़ वगैरह लिए हैं। पहला चीज़ जो नोटिस करने को मिला, कलर्स जो है बूस्टेड है काफ़ी ज़्यादा, मतलब डे टाइम के फोटोज़ में काफ़ी ज़्यादा कलर बूस्टेड था। स्काई जो है काफ़ी ज़्यादा ब्लू हो चुका था, ग्रीन्स बहुत ज़्यादा ग्रीन हो चुका था। तो ये लगा कि कुछ कुछ लोगों को ये पसंद आएगा कि एडिटेड फोटोज जैसा फील होगा, लेकिन कभी-कभी किसी किसी लोगों को ये चीज़ ऐसा फील हो सकता है कि काफ़ी ज़्यादा कलर्स बूस्ट कर रहा है। वैसे एच डी आर जो है वो बहुत तगड़ा काम कर रहा था। हाई डायनेमिक रेंज के मामले में ये फ़ोन बहुत बढ़िया परफॉर्म करता है। शैडोज़ और हाईलाइट्स को बहुत अच्छे तरीके से मेंटेन करता है। शैडोज़ वाले पार्ट में बहुत कम नॉइस है, ये भी अच्छा था। लेकिन हाँ एक चीज़ था कि भाई शार्पनेस के मामले में कहीं कहीं पे थोड़ा सा डल हो जाता है। जितना आप लो लाइट के साइड में जाओगे शार्पनेस वहाँ पे ख़त्म होता चला जाएगा, सॉफ्ट होता चला जाएगा फोटोज़। लेकिन हाँ और थोड़ा अच्छा हो सकता था लो लाइट का फोटोज़। लो लाइट में थोड़ा सा हमको स्ट्रगल करता हुआ दिखा। मतलब और भी इस सेगमेंट के फ़ोन्स हैं जो बहुत अच्छा प्राइमरी कैमरा में लो लाइट में परफॉर्म करते हैं। जैसा प्राइमरी कैमरा में डे टाइम में फोटोज़ था वैसा लो लाइट का नहीं था, वो और बेहतर हो सकता था। फ्लैश के साथ ये फोटोज़ काफ़ी इंप्रेस किया, वो अच्छा पावरफुल फ्लैश है, लेकिन शेडोज़ में नॉइज़ वहाँ पे भी था। लेकिन ठीक है, जितना प्राइस रेंज का फ़ोन है उतना हिसाब से ओवरऑल बोलेंगे तो एक अच्छा आपको कैमरा सेटअप मिल जाता है। एक दो बार हमने ये भी नोटिस किया कि कैमरा वाला जो ऐप है वो हैंग हो गया था, तो ये भी चीज़ आप ध्यान रखना। I hope update में वो फिक्स हो जाए। तो शटर लैग दिखाते हैं, वो भी ठीक ठाक है। उस जगह थोड़ा सा स्ट्रगल करता है ये फ़ोटोज़ कंटिन्यू लेने में। अगर जूम का बात करेंगे तो भाई इसमें मैक्सिमम जो एट एक्स का जूम है और काफ़ी स्मूथ तरीके से जूम हो जाता है। ओ I S भी काफ़ी स्टेबल है, हिलता नहीं है। तो यहाँ पे हमको इंप्रेस किया। लेकिन भाई एक चीज़ जो लगा हमको फ़ोटोज़ का क्वालिटी जो है बस फाइव एक्स तक यूजेबल लगा। एट एक्स पर ऐसा लगा कि भाई फ़ोटो कार्टून बन चुका है। तो हम रिकमेंड करेंगे अगर फाइव एक्स से ऊपर जूम ना ही करो तो बेहतर है। तो अगर पोर्ट्रेट मोड का बात करेंगे तो यहाँ पे हम लोग को तीन पोर्ट्रेट मोड मिल जाता है, मतलब तीन फोकल लेंथ मिल जाता है, twenty four M M, thirty five M M and fifty M M. तो ये एक अच्छा चीज़ है, डिजिटल जूम का ऑप्शन है, ये ऑप्टिकल नहीं है, डिजिटल है, ये चीज़ आप ध्यान रखना। वैसे सेटिंग में हम आपको बता दें, सेटिंग में आपको और भी ऑप्शन है। एडिट में जाओगे तो वहाँ पे आप जाके इसको ब्लैक एंड वाइट कर सकते हो बैकग्राउंड को, और डेप्थ का भी जो कंट्रोल है कि कहाँ फोकस रखना है वो भी कर सकते हो। जो सेम फीचर अभी आईफोन में आया है वो इसमें पहले से मिल जाता है, आप वहाँ पे जाके कंट्रोल भी कर सकते हो। ये बेटर है कि आप डे टाइम में ही यूज़ करो, लाइट हो एकदम प्रॉपर वे में तभी आप यूज़ करो। लो लाइट में आप यूज़ करोगे तो भाई थर्टी फाइव से ऊपर जाओगे जैसे ही, मतलब थर्टी फाइव में भी स्ट्रगल करता है, फिफ्टी में तो काफ़ी ज़्यादा नॉइज़ आ जाता है, ट्वेंटी फोर एम एम ही आप यूज़ करना। तो अगर डे टाइम फोटोज़ का बात करेंगे तो ये मतलब काफ़ी अच्छा डिटेलिंग के साथ फ़ोटोज़ वगैरह देता है। एज सिलेक्शन एक्सीलेंट है, डायनेमिक रेंज बहुत ही बढ़िया है, मतलब एक अच्छा पोर्ट्रेट शॉट्स के लिए ये फ़ोन बहुत ही बढ़िया है। इसमें आपको कलर्स इसमें भी थोड़ा थोड़ा बूस्टेड लगेगा, डायनेमिक रेंज वगैरह सब कुछ बहुत ही बढ़िया है। लेकिन वही है कि जैसा फोटोज़ आपको Social media पे पोस्ट करने के लिए चाहिए वैसा फोटोज़ आपको कहीं ना कहीं मिल जाता है। तो डे टाइम का फोटोज़ था भाई बहुत ही बढ़िया था, लेकिन भाई लो लाइट में हमको इस यहाँ पे मतलब हर जगह मोटो का थोड़ा सा अभी भी सॉफ्टवेयर में ये प्रॉब्लम है कि लो लाइट में ऑप्टिमाइजेशन जो बेहतर किया जा सकता है वो अभी तक फाइनली नहीं हुआ है। तो लो लाइट में थोड़ा सा स्ट्रगल करता है। और भाई जूम वाला शॉट आप बिल्कुल भी नहीं लेना, बाय डिफॉल्ट सेटिंग में थर्टी फाइव एम एम पे ही खुलता है, तो हम लोगों ने मैक्सिमम उसी पे लिया था फोटोज़, लेकिन कहीं ना कहीं उस जगह पे काफ़ी ज़्यादा लो लाइट में नॉइज़ हो जाता है और भाई फ्लैश भी आप यूज़ नहीं कर सकते हो। और जहाँ दूसरी कंपनीज इस प्राइस सेगमेंट में क्या चालीस चालीस पचास हज़ार के रेंज के मतलब फ़ोन्स में आठ मेगापिक्सल का Ultrawide देकर डंडी मार रही है, यहाँ पे तेरह मेगापिक्सल ऑटो फोकस के साथ आपको Ultrawide मिल रहा है मैक्रो के साथ। तो ये एक डेफिनेटली बहुत बड़ा इंप्रूवमेंट बोलेंगे मोटो के साथ। इस चीज़ में हमको स्पेक शीट में हम डेफिनेटली बोलेंगे कि मोटो ने बहुत ही तगड़ा काम किया है। पहला इंप्रेशन यही था कि वाओ, मतलब इस सेगमेंट में मोटो ने जो लेके आया ना, मतलब ये Ultrawide तेरह मेगापिक्सल का, वो भाई शार्पनेस और डिटेलिंग देता है, corner to corner sharpness high dynamic range के साथ। और बेस्ट क्वालिटी ये था कि भाई इसका कि Ultrawide एकदम Ultrawide है, point six X point seven X ऐसा कुछ नहीं, पॉइंट फाइव एक्स वाला ये Ultrawide है, काफ़ी वाइडर व्यू देता है। बस आप लो लाइट में इसको ना यूज़ करो क्योंकि भाई लो लाइट में थोड़ा सा स्ट्रगल करता है, बट अच्छा है कि लो लाइट में आप फ्लैश भी यूज़ कर सकते हो। तो नाइट मोड भी है, बट बेटर है कि लो लाइट नहीं, थोड़ा बहुत लाइट हो तभी आप यूज़ करना। तो हम ये Ultrawide से तो डेफिनेटली इंप्रेस हैं। अगर आप फोटोग्राफर हो, आपको Ultrawide चाहिए अच्छा क्वालिटी के लिए, तो इस सेगमेंट में इससे बेहतर Ultrawide नहीं मिलेगा आपको।
और इसके Ultrawide से आप हाई क्वालिटी का मैक्रो भी मतलब फ़ोटोज़ क्लिक कर सकते हो। ये एक बहुत बड़ा एडवांटेज हो जाता है।
वैसे इस प्राइस सेगमेंट में आपको एक और फ़ोन जो है 50 मेगापिक्सल का Ultrawide देता है, वो है नथिंग फ़ोन वन। तो अगर Front Camera का बात करेंगे तो ये 32 मेगापिक्सल का एफ टू पॉइंट फोर वाला Front Camera है। और एक अच्छी बात कि भाई ये फोर के Videos रिकॉर्ड कर सकता है। वैसे सारे फ़ोन्स फोर के Videos रिकॉर्ड कर सकते हैं, लेकिन कंपनीज देती नहीं है। तो यहाँ पे दोनों ही आपको मिल जाता है वाइडर व्यू में, मतलब नॉर्मल मोड और पोर्ट्रेट मोड। ये एक अच्छा था, मैनुअली करना पड़ेगा, ऑटो स्विच नहीं होता है सैमसंग के फ़ोन्स की तरह कि मल्टीपल लोगों को देखा तो वाइडर व्यू में स्विच हो गया। लेकिन भाई क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है। हमको ये चीज़ लगा कि जैसा रियर कैमरा में ऑप्टिमाइजेशन है उस तरीके का और हो सकता था। कभी कभी कलर्स थोड़ा सा फीका लग जाता है, वहाँ पे थोड़ा सा और मतलब बूस्ट होना चाहिए था। इस जगह पे हम बोलेंगे कभी कभी बूस्ट होना चाहिए था, कभी कभी आप थोड़ा सा ऐसा फील हुआ, लेकिन ओवरऑल अच्छा क्वालिटी है। फेस को ज़्यादा चिकना विकना नहीं करता है। अगर पोर्ट्रेट मोड में आप फोटोज़ लेते हो तो मल्टीपल लोगों को ये फ्रेम में भी ले लेता है काफ़ी ईजी वे में, कुछ किसी को ब्लर नहीं करेगा। तो ये सब चीज़ अच्छा था। और लो लाइट में भी अगर आप जाओगे फ्लैश वगैरह के साथ आप फोटोज़ वगैरह लोगे, डिस्प्ले फ्लैश आपको इसमें मिल जाता है, उसके साथ भी लिया हुआ फोटोज़ बढ़िया क्वालिटी में मिल जाता है। तो Front Camera आपको अच्छा मिलने वाला है यहाँ पे फोटोज़ में।
तो अगर कैमरा आप ओपन करते हो तो सबसे पहले चीज़ आपको नोटिस करने को मिलेगा कि वन एक्स है, यहाँ पे नेचुरल कलर मोड है, यहाँ पे night mode auto on off करने का ऑप्शन है, यहाँ पे रेशियो चेंज करने का ऑप्शन है, इस जगह पे एक्टिव फोटो मतलब कि मोशन फोटो आप बोल सकते हो। वीडियो मोड में अगर आप जाते हो तो फोर के सेटिंग यहाँ पे है। फुल एच डी में अगर आप आते हो Ultrawide पे तो ten eighty P thirty F S का ही ऑप्शन है, मतलब थर्टी एफ पी एस ही मैक्सिमम रिकॉर्ड कर सकता है। वन एक्स पे अगर आप जाते हो वीडियो मोड में तो यहाँ पे सिक्सटी एफ पी एस का भी ऑप्शन आ जाएगा। और इस जगह से आप पोर्ट्रेट वीडियो जो है वो रिकॉर्ड कर सकते हो इस सेटिंग को ऑन करके ऑफ करके। प्रो मोड में अगर आप जाते हो तो ऊपर में यहाँ पे जेपैक प्लस रॉ और रॉ का दोनों का ऑप्शन है, इसमें सारा कंट्रोल्स है। और Ultrawide पे भी आपको ऑप्शन मिल जाता है, फ्लैश भी आप ऑन करके शॉर्ट्स ले सकते हो। मोड सेटिंग में अगर आप आते हो तो स्पॉट कलर का ऑप्शन है, जिस कलर को आपको चूज करना है उस कलर का शॉट ले सकते हो। अल्ट्रा रिजोल्यूशन मोड है 50 मेगापिक्सल शॉट के लिए, इसके डॉक्यूमेंट स्कैनर मोड है, डुअल कैप्चर का ये फोटो मोड है, डुअल कैप्चर का ये वीडियो मोड है जिसमें फ्रंट और रियर दोनों एक साथ कैमरा ऑन रहता है। ये फोटो बूथ मोड है जिसमें आपको मल्टीपल फोटोज लेगा, उसको कोलाज भी बना देगा, अलग अलग शॉर्ट्स भी आप सेव करके रख सकते हो। टाइम लैप्स अगर आप लेना चाहते हो तो भाई यहाँ पे देखो कि टेन एट्टी पी और फोर के दोनों में Ultrawide और वन एक्स दोनों पे आप रिकॉर्ड कर सकते हो।
तो अगर 4K video का बात करें तो क्वालिटी बहुत ही शानदार है, मतलब लाइक लग रहा है कि ट्राईपॉड पे लिया हुआ शॉट है, लेकिन हैंड हेल्ड लिया हुआ शॉट है। और क्योंकि भाई देखो ओ I S और ई I S दोनों बहुत बढ़िया काम करता है, हर स्टेबलाइजेशन मोड पे ये फोर के का ही वीडियो है, काफ़ी स्टेबल नॉर्मली है। और जूम करते हैं अगर सिक्स एक्स तक मैक्सिमम जूम है, जो कि काम चलाओ नहीं है भाई, बेटर आप जूम ना करो, टू एक्स तक ही आप यूज़ करो, वो बढ़िया रहेगा। और एक्सपोजर शिफ्टिंग वगैरह बहुत ज़्यादा नहीं हमको दिखा है नॉर्मल सिचुएशन में, कलर्स वगैरह बहुत बढ़िया आता है डे टाइम में। और लो लाइट में भी लिया गया जो शॉर्ट्स था वो बढ़िया था, ये एक्सट्रीम डार्क नहीं है, ये नॉर्मल सिचुएशन है, उस समय बढ़िया था। नॉइज़ लेवल आपको दिख गया होगा, शेडोज़ में नॉइज़ है, ब्राइट थोड़ा सा करता है फेस को देख के, कभी-कभी फेस दिखेगा तो थोड़ा सा ब्राइट करता है। और फ्लैश भी आप यूज़ कर सकते हो लो लाइट में,
ये इवन आपको उसको लिए ऑफ करने का ज़रूरत नहीं है, वीडियो को ऑफ करने का ज़रूरत नहीं है, आप नॉर्मली भी ले सकते हो। और फ्लैश के साथ लिया हुआ क्वालिटी भी बढ़िया है, बैकग्राउंड का एक्सपोजर हैंडलिंग वगैरह सब कुछ बढ़िया है। तो ये काफ़ी अच्छा लगा क्योंकि भाई नॉर्मली फ्लैश के साथ videos लेने पे बहुत कम फ़ोन से एक्सपोजर को हैंडल कर पाते हैं और वन एक्स टू एक्स में आप स्विच करोगे तो काफ़ी स्मूथ तरीके से ये स्विच स्विच करेगा। लेकिन ten eighty P sixty F P S पे अगर आप videos वगैरह लेते हो तो थोड़ा सा स्टेबलाइजेशन यहाँ पे उतना बढ़िया नहीं लगा जितना फोर के थर्टी या ten eighty P thirty F P S पे videos में लगता है। तो हम ये बोल सकते हैं कि फोर के में आपको ज़्यादा बेहतर अच्छा क्वालिटी सब कुछ मिलेगा। तो ये फ़ोन फोर के Ultrawide शूट कर सकता है और फोर के Ultrawide में जो क्वालिटी है, स्टेबलाइजेशन है, वो भी बहुत ही बढ़िया है। Ten eighty P sixty F P S का सपोर्ट नहीं, टेन एटी पी में भी थर्टी एफ पी एस का सपोर्ट है यहाँ पे। स्टेबलाइजेशन भाई बहुत बढ़िया लगा, ये इस डे टाइम में बहुत ही बढ़िया काम करता है। तो हम डेफिनेटली इस चीज़ के लिए हम इसको रिकमेंड करने वाले हैं। एक और चीज़ है भाई, वो मैक्रो है इसका, काफ़ी क्लोज जाके आप videos वगैरह शूट कर सकते हो फोर के में। तो ये सब चीज़ इसको नेक्स्ट लेवल बनाता है। बस आप लो लाइट में इससे videos ना ही रिकॉर्ड करो तो बेहतर है, क्योंकि लो लाइट में बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करता है भाई। तो इस जगह हम बोल सकते हैं डे टाइम में बहुत ही बढ़िया आपको videos मिलेगा।
अगर आप Front Camera से इस videos रिकॉर्ड करना चाहते हो और आपको ब्लॉगिंग वगैरह करना है तो हम इस फ़ोन को एकदम रिकमेंड करने वाले हैं। रीज़न ये है कि भाई पहली बात कि ये भाई अपने सारे कैमराज में 4K record कर सकता है और आप स्टेबलाइजेशन चेक करो कि Front Camera में रिकॉर्डिंग के टाइम कितना ज़बरदस्त स्टेबलाइजेशन है, ऊपर स्काई वगैरह सब कुछ है, तो वो आपको आइडिया मिल चुका होगा अभी तक। तो भाई ये है इसका ऑडियो क्वालिटी और सब कुछ। तो भाई ये फ़ोन जो है आपको इस मामले में तो गर्दा उड़ाने वाला है। तो भाई ये लो लाइट का वीडियो है, मतलब इंडोर सिचुएशन में कुछ इस तरीके का वीडियो आपको देखने को मिलेगा अगर हम लोग नॉर्मल लाइट कंडीशन में अगर videos वगैरह बनाएं तो। और इसमें एक चीज़ अच्छा है कि भाई आप वीडियो बनाने के टाइम पे आप इसका टॉर्च ऑन कर सकते हो कुछ इस तरीके से। तो ये आपका डिस्प्ले फ्लैश जो है आपका ऑन हो जाएगा एक्सट्रीम डार्क सिचुएशन में, ये काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है। तो इसको हम वापस से बंद कर देते हैं। और भाई ये 4K video था तो ऑडियो भी आपको पता चल रहा होगा, ऊपर देखिए फ़ैन चल रहा है, तो कुछ इस तरीके का आपको ऑडियोज़ वगैरह जो है वो मिलने वाला है। फ़ोन का डुअल कैप्चर मोड और सामने आप देख सकते हो कि रोड, रोड है तो वहाँ से कैसा नॉइज़ वगैरह आ रहा है, तो उसका आपको एक अच्छा आइडिया मिल जाएगा। इसमें आप यूज़ करने के टाइम स्विच वगैरह भी कर सकते हो कि डिस्प्ले को कैसे क्या रखना है, तो एक अच्छा लगा। और ये Ultrawide से आप जूम करोगे तो ये प्राइमरी कैमरा पर स्विच नहीं होगा, ये एक थोड़ा नेगेटिव पॉइंट लगा, लेकिन आप अच्छा खासा videos इसमें भी निकाल सकते हो।
तो अगर आपको स्लो मोशन लेना है तो यहाँ पे ten eighty P one twenty और seven twenty P two forty F P S का ऑप्शन है और फ्रेम रेट ड्रॉप वगैरह ऐसा कुछ भी हमको दिखा नहीं। ये one twenty F P S का वीडियो है फुल एच डी पे, तो क्वालिटी वाइज काफ़ी अच्छा बोल सकते हैं। और इसके अलावा हम लोग पोर्ट्रेट वीडियो भी रिकॉर्ड कर सकते हैं, लेकिन एक नेगेटिव चीज़ लगा कि ये सेवन ट्वेंटी पी तक ही लिमिटेड है। बस अच्छा ये था कि यहाँ पे स्टेबलाइजेशन है, सॉफ्ट काफ़ी करता है, एज सिलेक्शन उतना बढ़िया नहीं है बट स्टिल ठीक है, आ, मतलब इस प्राइस रेंज के हिसाब से हम ठीक बोल सकते हैं। काम चलो आपको यहाँ पे भी वीडियो मिल जाएगा।
तो अगर बैटरी का बात करें तो भाई हम बोल सकते हैं कि डिसेंट सा बैटरी बैकअप है। एक घंटे का हेवी यूजेस हुआ है आउटडोर ब्राइटनेस के साथ। कैमरा 44 आवर्स यूज़ हुआ है, अभी भी बैटरी जो है 79% बैटरी है।
तो अगर आपको 20 से पच्चीस हज़ार के रेंज में कोई फ़ोन ऐसा परचेस करना है जिसमें आपको 4K videos record हो जाता हो स्टेबलाइजेशन के साथ, तो ये फ़ोन आपके लिए है। बस ये फ़ोन जो हमको ऐसा लगा कि फ़ोटोज़ वगैरह डे टाइम में तो बहुत तगड़ा खींचता है, लेकिन तो लो लाइट में बोलेंगे तो अभी भी थोड़ा सा स्ट्रगल करता है, उस जगह पे थोड़ा सा बेहतर किया जा सकता था। वैसे तो फ़ोन काफ़ी बढ़िया है, ये भी फ़ोन गर्दा उड़ाता है, यही बोलेंगे भाई इस प्राइस सेगमेंट के हिसाब से। आप भी गर्दा उड़ाइए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।